हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में आप सीखेंगे emojis Hand Gestures. गेस्चर्स का मतलब होता है इशारे या साइन, ठीक है। तो हाथों के साइन को जो इमोजीज में होते हैं उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं वो सीखेंगे। पहला है ये साइन, इसको हम बोलते हैं विक्ट्री हैंड। विक्ट्री हैंड ये आप किसी को तब भेज सकते हैं जब किसी जीत की बात हुई हो या कोई चीज़ हासिल हुई हो या पास हुआ हो कोई। Okay, next is crossed fingers, यानी दोनों फिंगर्स, फर्स्ट टू फिंगर्स आपस में क्रॉस्ड हैं। इसका मतलब आप अगर कोई स्वेयर ले रहे हैं या कोई कसम खा रहे हैं कि मैं सच बोल रहा हूँ या मैं प्रॉमिस करता हूँ, तो आप ये इमोजी सेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट है कॉल मी हैंड, ठीक है। ये हम वैसे भी किसी को इशारे में अगर बोलना होता है कि कॉल मी, तो हम ऐसे ही इशारा करते हैं, तो इसको हम बोलते हैं कॉल मी हैंड। ये आप तब बोल सकते हैं जब आप सामने वाले को बोलना चाहते हो मुझे फ़ोन करो, ठीक है। अगला है लव you gesture. ये अलग-अलग एंगल से अगर देखा जाए तो ये I love you बनता है, इसलिए हम इसको कहते हैं love you gesture. Love you का साइन है ये, ओके। अगर आप किसको I love you बोलना चाहते हैं आप ये साइन भेज सकते हैं। Okay, so next is okay hand gesture. अगर सामने वाले ने किसी चीज़ के लिए आपकी राय मांगी है, जैसे कि ये ड्रेस कैसी है, तो आप इस साइन भेज के बोल सकते हैं ओके है, यानी ठीक ठाक है, ठीक है। तो हम इसको okay. Next is waving hand. Mostly इसका यूज़ होता है अगर आप किसको बाय बोलना चाहते हैं या फिर हाय बोलना चाहते हैं। इसके अलावा अगर आप किसको थप्पड़ भी मारना चाहते हैं तो भी ये हैंड का यूज़ होता है, इसको हम कहते हैं वेविंग हैंड, ओके। अगला है प्रेइंग हैंड साइन। इस साइन का मतलब है आप किसी के लिए दुआ मांग रहे हैं या आप किसी को बोल रहे हैं मेरे लिए दुआ करो, अगर आप ये हैंड का साइन भेजते हैं तो, ठीक है, प्रार्थना करो मेरे लिए। अगला है ओपन हैंड गेस्चर। इसका मतलब होता है आप ओपन हैं सामने वाले के लिए, और इसका एक अलग Meaning होता है कि आप हग उसको कर रहे हैं। अगर आप ये साइन भेजते हैं तो मतलब है कि आप किसी को या सामने वाले को गले लगाना चाहते हैं। अगला है फोल्डेड हैंड गेस्चर। ये तो आप सबको पता होगा, जिसका मतलब होता है नमस्ते, या फिर अगर आप किसी से तंग आ चुके हैं तो उसको आप ये इमोजी भेज के बोल सकते हैं बस अब बंद करो अपना मैसेज भेजना और मुझे मैसेज करना। अगला है क्लैपिंग हैंड गेस्चर। ये किसी ने अगर अच्छा काम किया हो तो आप उसके, उसके लिए क्लैपिंग कर सकते हैं, और ये उसके लिए एक अप्रिशिएशन का साइन होगा कि आप उसके लिए अप्रिशिएट कर रहे हैं, क्लैपिंग कर रहे हैं कि उसने अच्छा काम किया, ठीक है। अगला है फीस्ट हैंड। फीस्ट मतलब होता है मुट्ठी। तो अगर आप किसी को बोलना चाहते हैं ऐसे मज़े में कि तुम्हें मुक्का पड़ सकता है या फिर ठीक है, तो आप ये हैंड भेज सकते हैं, फीस्ट हैंड गेस्चर। अगला है रेज्ड हैंड। ये आपने स्कूल में भी बहुत बार किया होगा कि अगर आपको बोलना चाहते हैं मैं हूँ या मैं करूँगा या मैं कर लूँगा, ठीक है, ये मुझ पर छोड़ दो, तो इन सब में आप इस रेज्ड साइन हैंड का यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट है प्रेजिंग हैंड, यानी कि आप ऊपर वाले का धन्यवाद करना चाहते हैं किसी बात के लिए, या फिर आप किसी बात के लिए भी शुक्रगुजार हैं तो आप ये हैंड भेज के किसी को सेंड कर सकते हैं, जिसका ये मतलब होगा कि शुक्र है ऐसा नहीं हुआ, ऊपर वाले का धन्यवाद हो, या शुक्र है तुम बच गए या बच गई तो ऊपर वाले का धन्यवाद हो, तो इसे हम कहते हैं प्रेजिंग हैंड। ओके, या फिर अगर किसी ने आपसे पूछा कि आप लोग कैसे हैं तो आप बोल सकते हैं वी ऑल आर फाइन। उसके बाद आप ये गेस्चर हैंड भेजें, जिसका मतलब होता है हम सब अच्छे हैं, ये सब ऊपर वाले की दया है, ठीक है, ऊपर वाले का अनुग्रह है। Next hand gesture is thumbs up hand gesture, जिसका मतलब होता है बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, और या फिर मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ, मैं तुमसे सहमत हूँ जो तुम बोल रहे हो, या फिर आप कीप इट अप यानी कि बहुत अच्छा काम किया, ऐसे ही करते रहो के लिए भी आप थम्स अप हैंड गेस्चर का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है थम्स डाउन गेस्चर, यानी कोई चीज़ अगर आपको पसंद नहीं आई हो, आपने उसको डिसलाइक करना हो, या फिर किसी बात से आप सहमत नहीं हो, आप अग्री नहीं करते हो, तो आप थम्स डाउन का साइन भेज सकते हैं। अगला है अप पॉइंटिंग फिंगर, जिसका मतलब होता है ऊपर की तरफ, तो आप कुछ भी बोलना चाहते हैं ऊपर की तरफ तो आप अप पॉइंटिंग फिंगर का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है डाउन पॉइंटिंग फिंगर, यानी नीचे की तरफ। कोई मैसेज अगर आपने भेजा है और सामने वाले को नहीं मिल रहा है तो आप बोल सकते हैं और नीचे आओ, डाउन पॉइंटिंग फिंगर मतलब और नीचे और नीचे, तो डाउन पॉइंटिंग फिंगर का यूज़ कर सकते हैं। अगला है right pointing index finger. Okay, हम ये फर्स्ट फिंगर को इंडेक्स फिंगर बोलते हैं। तो कोई चीज़ अगर आपके राइट या लेफ्ट में किसी को आप इशारे में बताना चाहते हैं तो इसको राइट हैंड पॉइंटिंग फिंगर बोलेंगे, और सेकंड है लेफ्ट पॉइंटिंग इंडेक्स फिंगर। कोई चीज़ लेफ्ट में आप बताना चाहते हैं तो आप ये गेस्चर का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है, आपको तो भी पता होगा, जिसका मतलब होता है राइटिंग हैंड, यानी कि आप पढ़ रहे हैं। अगर किसी ने सामने वाले ने आपसे पूछा है आप क्या कर रहे हो और आप ट्यूशन में हैं, तो आप ये साइन अगर आप भेज देंगे तो इसका मतलब होता है आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप स्टडी कर रहे हैं। ये तो ऑब्वियस है, सबको पता होगा, nail polishing finger which is mostly been use by girls of course. So इसका जिसका मतलब होता है कि मैं नेल पॉलिश लगा रही हूँ या मैं मेकअप कर रही हूँ और I am getting ready for someone और for something. And this one is called shaking hands, यानी कि हाथ मिलाना, ठीक है। इसका ये मतलब होता है आप सामने वाली की बात में सहमत हैं, आपने कोई डील है जिस पे हाँ मैं सहमत हूँ, let's shake our hand and deal it. Okay, so thank you so much for watching this video guys. I hope you found something new this in this video. If you did, do share it with somebody and subscribe my channel. Thank you so much once again.